तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कंपैरिजन करने वाले हैं रेडमी की तरफ से Note 12 5G smartphone की और वीवो की तरफ से है T1 smartphone जो कि फिलहाल में लॉन्च हुआ है। दोनों स्मार्टफोन काफ़ी बढ़िया हैं। अगर आप इनमें से एक लेने की सोच रहे हैं और कंफ्यूजन है कि कौन सा परचेस करें तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। और दोस्तों आप व्यू प्रोडक्ट पर क्लिक करके वहाँ से परचेस कर सकते हैं प्रोडक्ट और उसकी डिटेल भी जान सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले करेंगे अनबॉक्सिंग। तो दोस्तों ये हमारे पास redmi note 12 5G का बॉक्स। तो बॉक्स को अनबॉक्स कर लेते हैं। बॉक्स को अनबॉक्स करने के बाद आपको मिलता है मिनी बॉक्स के अंदर आपको मिल जाता है सिम टूल, डॉक्यूमेंटेशन और यहाँ पर आपको मिल जाता है कवर, जिसकी क्वालिटी काफ़ी नॉर्मल देखने को मिलती है। बात करते हैं यहाँ पर बॉक्स के अंदर आपको मिल जाता है हमारा स्मार्टफोन, तो उसको रखते हैं साइड में और बॉक्स की ओर नजर मारते हैं। यहाँ पर आपको टाइप सी केबल मिल जाता है जिसकी लेंथ एंड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है और थर्टी थ्री वोल्ट का आपको चार्जिंग मिल जाता है। बात करते हैं डिज़ाइन की, तो मेटा कलर डिज़ाइन दिया गया है जो कि दिखने में काफ़ी बढ़िया लगता है। यहाँ पर आपको पॉलीकार्बोनेट बैग देखने को मिलता है। बात करते हैं यहाँ पर और कुछ खास फीचर की, तो नीचे की तरफ speaker, type C port, mic का सपोर्ट दिया गया है। इधर पावर बटन, इधर वॉल्यूम बटन का ऑप्शन मिलता है और ऊपर की तरफ आपको थ्री पॉइंट फाइव ऑडियो जैक और I S sensor मिलते हैं, जिसकी मदद से आप दोस्तों रिमोट का काम भी कर सकते हैं और एसी वेसी भी कंट्रोल कर सकते हैं। बात करते हैं स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशन की, तो डिस्प्ले से शुरुआत करते हैं। 6.7 इंच का सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलता है जो कि 120 हर्ट्ज के साथ आता है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया देखने को मिलती है आपको। गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन मिलता है आपको। बेजल डिस्प्ले है विद पंच होल कटआउट में। कैमरास की बात करें तो 48 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है, up to ten X digital zoom, wide angle भी आपको मिल जाता है forty eight plus eight plus two megapixel का। और यहाँ पर आप फुल एच डी में थर्टी एफ एस पे वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। फ्रंट कैमरा आपको तेरह मेगापिक्सल का मिलता है। बैटरी की बात करें तो फाइव थाउजेंड एम एच की मिलती है और, और उसके साथ आपको थर्टी थ्री वोल्ट का चार्जिंग भी मिल जाता है। परफॉर्मेंस की बात करें तो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन फोर जनरेशन का आपको प्रोसेसर मिलता है जो कि काफ़ी बढ़िया है। ये फाइव जी को सपोर्ट करता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और वन ट्वेंटी एट जी बी का स्टोरेज मिलता है और यहाँ पर आपको वाटर रेजिस्टेंट, डस्ट रेजिस्टेंट भी देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों ये है vivo t1 का बॉक्स। यहाँ पर बॉक्स को अनबॉक्स कर लेते हैं। तो बॉक्स को अनबॉक्स करने के बाद हमको मिलता है मिनी बॉक्स। इसके अंदर आपको मिलते हैं मैनुअल्स कार्ड और गारंटी कार्ड मिलते हैं और कवर मिल जाते हैं। और उसके बाद हमको मिलता है हमारा स्मार्टफोन, तो उसको रखते हैं साइड में और बॉक्स कंटेंट की ओर देखते हैं। तो यहाँ पर आपको टाइप सी केबल मिल जाती है जिसकी लेंथ एंड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। और यहाँ पर आपको फोर्टी फोर वोल्ट का फ्लैश चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है। अब हमारे स्मार्टफोन की तरफ देखते हैं तो इस फोन का जो डिज़ाइन है वो काफ़ी प्रीमियम देखने को मिलता है। डिज़ाइन का काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। बैक साइड पर ट्रिपल रियर कैमरा है, वहीं पर लिफ्ट का सपोर्ट है और नीचे आपको वीवो की ब्रांडिंग मिलती है। नीचे की तरफ speaker, type C port, mic, three point five audio का सपोर्ट मिलता है। इधर पावर बटन, इधर वॉल्यूम बटन का ऑप्शन दिया गया है। तो दोस्तों अब बात करते हैं स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशन की। तो इसका जो प्राइस है यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले इसका प्राइस है पंद्रह हज़ार रुपये। डिस्प्ले की बात करें तो 6.5 इंच का I P S L C D panel मिलता है जो कि 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश के साथ आता है। बेजल लेस डिस्प्ले है, वाटर नॉच के साथ आता है। तो डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश मिल जाता है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। कैमरास की बात करें तो 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है, टू मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड है और टू मेगापिक्सल का माइक्रो मिलता है। और यहाँ पर आप दोस्तों फुल एच डी पर थर्टी एफ एस पे वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। फ्रंट कैमरे की बात करें तो सोलह मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है आपको। तो दोस्तों कैमरास के मामले में जो स्मार्टफोन है वीवो का, ये काफ़ी औसम है।
बात करते हैं बैटरी की तो 5000 थाउजेंड की बैटरी मिलती है और 44 वोट का आपको फ्लैश चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। और यहाँ पर दोस्तों आपको प्रोसेसर की बात करें तो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का 695 का मिलता है जो कि 5G को सपोर्ट करता है। यहाँ पर आप गेमिंग अच्छे से कर सकते हो। और ये दोस्तों बता दो आपको यहाँ पर हाइब्रिड स्लॉट देखने को मिलता है, 5G को सपोर्ट करता है स्मार्टफोन और साथ में आपको वन ट्वेंटी का स्टोरेज देखने को मिल जाता है। और ये फ़ोन जो है वो डस्ट एंड वाटर प्रूफ है और वन टी तक आप एक्सटेंड कर सकते हैं, ये काफ़ी अच्छी बात है। तो दोस्तों इन दोनों स्मार्टफोन कंपेरिजन कर लेते हैं। सबसे पहले जानते हैं प्राइस। तो redmi note 12 5G का जो प्राइस लगभग अट्ठारह हज़ार है और vivo t1 का जो प्राइस लगभग है यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये है। तो दोनों के बीच में बहुत डिफरेंस है। डिज़ाइन की बात करें तो इन दोनों स्मार्टफोन का जो डिज़ाइन है वो काफ़ी बढ़िया है, लेकिन ज़्यादा अच्छा लगता है T1 का डिज़ाइन जो कि प्रीमियम लुक के साथ आता है। बात करते हैं डिस्प्ले की, तो redmi note 12 में आपको दोस्तों डिस्प्ले जो है वो सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलता है। तो डिस्प्ले क्वालिटी यहाँ आपको ज़्यादा अच्छी देखने को मिलती है redmi note 12 में। डिस्प्ले के मामले में सबसे आगे निकल जाता है। और कैमरा के मामले में दोस्तों यहाँ पर आगे निकल जाता है वीवो का T1, क्योंकि यहाँ पर 50 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है जो कि ट्रिपल रियर है। इससे आप फोटो वीडियो अच्छे से कैप्चरिंग कर सकते हैं। फ्रंट कैमरा 16 मेगापिक्सल का है। बैटरी की बात करें तो बैटरी भी बैटरी के मामले में ज़्यादा आगे जो है ये वीवो का T1 निकल जाता है। यहाँ पर अभी आपको फाइव थाउजेंड एमएच की बैटरी मिलती है और फोर्टी फोर वोट का आपको बॉक्स के अंदर ही चार्जिंग देखने को मिलता है। परफॉर्मेंस की बात करें तो परफॉर्मेंस में दोस्तों ज़्यादा आगे निकल जाता है यहाँ पर redmi note 12 5G। इसमें आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का फोर्थ जनरेशन का प्रोसेसर मिलता है जो कि काफ़ी बढ़िया है, 5G को सपोर्ट करता है। तो यहाँ पर भी आपको काफ़ी अच्छी सुविधा देखने को मिल जाती है। अगर आपका बजट अट्ठारह हज़ार या पंद्रह हज़ार से ऊपर जा सकते हो तो redmi note 12 5G की ओर जा सकते हो। अगर आपका पंद्रह हज़ार रुपये बजट है तो vivo t1 आप ले सकते हो, काफ़ी बढ़िया स्मार्टफोन है। यहाँ पर आपको कैमरे क्लैरिटी भी अच्छी मिलती है, बैटरी भी अच्छी मिलती है और डिस्प्ले आपको यहाँ पर फुल एच डी मिलती है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर डिस्प्ले अच्छा चाहिए तो आप redmi note 12 5G की तरफ से जा सकते हो। अगर आपका बजट कम है तो ये स्मार्टफोन भी ले सकते हो, काफ़ी बढ़िया है, प्रोसेसर भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। तो आप कमेंट करके बताइए इनमें से आप कौन सा परचेस करेंगे, कमेंट में जानना चाहेंगे। वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप पर शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम दोस्तों।